Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो session में हम 26 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा और आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको बता दूं कि current affairs funda ने अपनी ईयर बुक लॉन्च कर दी है, जिसमें 1 जनवरी से 31 दिसंबर 2023 तक के सभी important current affairs with detailed explanation आपको मिल जाएंगे। 5500 से ज़्यादा MCQs हमने इसमें कवर किए हैं और कोई भी आपका एग्जाम होगा, SSC, बैंकिंग, Railway, स्टेट पीछे, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस पूछे जाएंगे, सभी के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है ये मैगजीन। तो 149 इसका प्राइस है और एक्स्ट्रा 10% भी आपको इस पर ऑफ मिल जाएगा हमारी ऐप से डाउनलोड करने पर। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा और आप कवर पेज पर देख भी सकते हैं। कैटेगरी वाइज सब current affairs हमने जितने भी बनते हैं जिस तरह से भी वो कवर किए हुए हैं इसमें, ठीक है। साथ ही आपको बता दें, यदि आप हमारा ईयरली मेंबरशिप प्लान ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसमें हम आपको current affairs प्रोवाइड कराते हैं वीकली, डेली, मंथली और बैंकिंग एंड इकोनॉमिक अवेयरनेस हर महीने के हम आपको प्रोवाइड कराते हैं और असाइनमेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी अगर आप चाहते हैं तो हमारा वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस पर भी 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा रिपब्लिक डे के मौके पर। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन से। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Jharkhand chief minister Hemant Soren is part of which political party? Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन किस राजनीतिक दल से हैं? ऑप्शंस देखते हैं, Bahujan Samaj party, Indian National Congress, Jharkhand Mukti Morcha या फिर all Jharkhand students union. Easy सा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which country surpassed Hong Kong to become the fourth largest stock market? कौन सा देश हांगकांग को पीछे छोड़कर चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। आपको जाना चाहिए, भारत ने हांगकांग को पीछे छोड़ दिया है और मार्केट कैपिटलाइजेशन के मामले में चौथे पोजीशन पर पहुंच गया है ग्लोबली। तो ब्लूमबर्ग के डेटा के अनुसार इंडिया की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है ये 4.33 ट्रिलियन यूएस डॉलर पहुंच गई है, जबकि हांगकांग की 4.29 ट्रिलियन यूएस डॉलर है। आपको बता दें इस मामले में यदि हम मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो यूएस टॉप पर है, ठीक है, ग्लोबल स्टॉक मार्केट को लीड करता है यूएस, फिर चाइना है दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर जापान है।
Who has been appointed as the captain of the ICC Men's ODI Team of the Year 2023? ICC पुरुष one day team of the year 2023 का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर है ऑप्शन सी रोहित शर्मा। देखिए रोहित गुरुनाथ शर्मा, इनका पूरा नाम रोहित गुरुनाथ शर्मा है। अच्छा, ये क्वेश्चन मैंने अभी कम्युनिटी पोस्ट में डाला था, एक एस्पिरेंट का कमेंट आया कि क्या ये भी एग्जाम में आएगा, मतलब एक तंज कसने टाइप का कमेंट था। तो कैसी कैसी मेंटलिटी है समझ में नहीं आता। जब सचिन रमेश तेंदुलकर पूछ सकते हैं और आशीष नेहरा का मिडिल नेम पूछ सकते हैं तो ये नहीं पूछ सकते। और चलो अगर नहीं भी पूछा तो आपको जानने के लिए मिल रहा है कुछ, ठीक है, आपकी अवेयरनेस ही बढ़ रही है। तो कम से कम इस तरह के कमेंट तो ना करें कि क्या ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। देखिए रोहित गुरुनाथ शर्मा जो कि इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन हैं, इन्हें ICC men's ODI team of the year 2023 का कैप्टन नियुक्त किया गया है। टोटल छः इंडियन हैं इस टीम में और इनके अलावा जो पांच हैं ये विराट कोहली, शुभमन गिल, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी एंड कुलदीप यादव हैं। आपको बता दें ICC men's ODI team of the year 2023 इस तरह से है। तो ये नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको ऐसे ही दिखा दिया। बस याद रखना कि टोटल सिक्स इंडियन प्लेयर्स इसमें शामिल किए गए हैं, जिनमें कि रोहित शर्मा को कैप्टन बनाया गया है। बाकी अगर हम बात करें आईसीसी की men's T twenty team of the year की, तो इसमें भारतीय बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव इन्हें कैप्टन बनाया गया है और इनके अलावा तीन और इंडियन है इस टीम में, यशस्वी जायसवाल, रवि बिश्नोई और अर्शदीप सिंह। वहीं अगर हम विमेन टी ट्वेंटी टीम की बात करें तो दीप्ति शर्मा इकलौती भारतीय महिला खिलाड़ी है जो इस टीम में जगह बना पाई हैं और इस टीम को लीड कर रही हैं श्रीलंका की Chamari Athapaththu. Which pair did Ashwin and Jadeja surpass to become the most successful test bowling pair for India? Ashwin और जडेजा किस जोड़ी को पीछे छोड़ भारत के सबसे सफल टेस्ट जोड़ीदार गेंदबाज बने? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, अनिल कुंबले एंड हरभजन सिंह। देखिए रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा ये टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए मोस्ट सक्सेसफुल बॉलिंग पेयर बन चुके हैं। तो हैदराबाद में इंग्लैंड के खिलाफ जो फर्स्ट टेस्ट शुरू हो चुका है उसमें इन दोनों ने जब चार विकेट मिलकर लिए तो इन्होंने अनिल कुंबले और हरभजन सिंह की जोड़ी को पीछे छोड़ दिया। आपको बता दें हरभजन सिंह और कुंबले ने मिलकर चौवन टेस्ट में 501 विकेट्स लिए हुए थे, जबकि जडेजा और अश्विन 50 टेस्ट में 504 विकेट्स ले चुके हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो इस लिस्ट में टॉप पर इंग्लैंड के James Anderson and Stuart Broad हैं, जिन्होंने मिलकर एक हज़ार उनतालीस विकेट्स लिए एक सौ अड़तीस मैचेस में।
वहीं आपको जानना चाहिए कि ICC test team of the year announce हुई है, इसके कैप्टन बनाए गए हैं पैट कमिंस को, और इसमें केवल दो भारतीय हैं, वो भी रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा। ठीक है, तो इसलिए मैंने ये वाला क्वेश्चन आपका यहीं पर कर दिया कि दोनों रविचंद्रन अश्विन और जडेजा वाले क्वेश्चन हो गए। ठीक है, तो ये है ICC test team of the year, इसमें केवल दो भारतीय हैं और कैप्टन है पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया के। Who recently became the oldest player to hold the number one men's doubles ranking in tennis? हाल ही में टेनिस में नंबर वन पुरुष युगल रैंकिंग हासिल करने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बने? सही आंसर ऑप्शन सी है रोहन बोपन्ना। देखिए इंडिया के जो टेनिस प्लेयर हैं रोहन मचंदा बोपन्ना, ये मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, कोई भी क्रिकेटर हो तो उसका पूरा नाम या कोई भी स्पोर्ट्समैन है, एक बार विकीपीडिया पर देख लिया करो, जो काफ़ी प्रोमिनेंट रहा हो, कोई रिकॉर्ड बनाया हो तो उसका कहीं कुछ मिडिल नेम भी तो नहीं होता है। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से बन जाए कुछ पता नहीं चलता। यही चीज़ें होती हैं इस तरह क्वेश्चन जो आपको दूसरों से आगे निकाल देती हैं, क्योंकि जनरल से बेसिक से क्वेश्चन तो सभी याद करके रखते हैं, पर जब इस तरह क्वेश्चन आता है तो आपको एक एज मिल जाती है दूसरों के ऊपर। तो रोहन मचंदा बोपन्ना ये ओल्डेस्ट प्लेयर बन गए हैं जो number one men's doubles ranking जिन्होंने प्राप्त की है। तो तिरालीस साल के हैं ये, और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडेन के साथ मिलकर इन्होंने हाल ही में अर्जेंटीना के प्लेयर मैक्सिमो गोंजालेस और एंड्रस मोल्टेनी को हराया है 2024 ऑस्ट्रेलियन ओपन क्वार्टर फाइनल्स में। इससे पहले रिकॉर्ड माइक ब्रायन के पास था जो इकतालीस साल छिहत्तर वर्ष के थे जब वो डबल्स रैंकिंग में नंबर वन पर पहुंचे थे। आपको जानना चाहिए बोपन्ना ने अपना first grand slam title 2017 French Open जीता था और ये फोर्थ इंडियन टेनिस प्लेयर हैं जिन्होंने कोई ऐसा मेजर टाइटल जीता है। इनसे पहले महेश भूपति, लिएंडर पेस और सानिया मिर्जा भी जीत चुकी हैं। बोपन्ना ने 24 डबल्स टाइटल जीते हुए हैं एटीपी टूर पर। What is the theme for the National Voters Day 2024? राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 की थीम क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है nothing like voting, I vote for sure. देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने फोर्टीन्थ नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी 2024 को मनाया। थीम रहा nothing like voting, I vote for sure. आपको जानना चाहिए 2011 से ही नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को मनाए मनाते आ रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। ये दो क्वेश्चन ही महत्वपूर्ण होते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई। साथ ही आपको जानना चाहिए कि 26 जनवरी की अगर हम बात करते हैं तो इस दिन international day of clean energy मनाया जाता है, और ये इसलिए मनाया जाता है 26 जनवरी को क्योंकि साल 2009 में international renewable energy agency IRENA इसकी स्थापना हुई थी 26 जनवरी के दिन ही 2009 में।
Who was recently sworn in as the president of Guatemala? हाल ही में ग्वाटेमाला के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? सही आंसर ऑप्शन सी है बर्नार्डो एरेवालो। देखिए बर्नार्डो एरेवेलो जो कि सेमिला पार्टी से हैं, ये ग्वाटेमाला के प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने शपथ ली है। ग्वाटेमाला की अगर हम बात करें सेंट्रल अमेरिका की मोस्ट पॉपुलर कंट्री है, इसी कैपिटल ग्वाटेमाला सिटी है और करेंसी है quetzal. Which bank launch 360 deposit scheme? किस बैंक ने 360 जमा योजना शुरू की? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा ने BOB 360 deposit scheme launch की है, जो कि एक special short term retail deposit scheme है, जिसमें हाई इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है six seven point six zero percent per annum का थ्री सिक्सटी डेज के लिए, और सीनियर सिटीजन को और extra zero point five zero percent per annum का इंटरेस्ट इसमें दिया जाएगा। बैंक ऑफ बड़ौदा की अगर हम बात करते हैं, चेयरमैन हसमुख अधिया है, M D and CEO Devdutt Chand है, हेडक्वार्टर्स वडोदरा गुजरात में है। Where did the Reserve Bank of India organise a conference for urban cooperative banks? भारतीय रिजर्व बैंक ने शहरी सहकारी बैंकों के लिए एक सम्मेलन का कहाँ आयोजित किया? सही आंसर ऑप्शन डी है हैदराबाद। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक कॉन्फ्रेंस आयोजित की है directors of select urban cooperative banks of southern zone, कहाँ पर? हैदराबाद में। ठीक है, ये क्वेश्चन मैं पीडीएफ में पूरा कर दूंगा, आप लोग भी जो अगर नोट्स बना रहे हैं तो उसमें लिख लेना, जो क्वेश्चन में लिखा है ना अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स, इसके आगे लिख लेना ऑफ सदर्न जोन, ठीक है, जो साउथ जोन के लिए। तो हैदराबाद में की गई है इस मीटिंग, इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन, और थीम रहा governance in UCBs, combating cyber threats and enhancing resilience. साथ ही आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने finances of Panchayati Raj institutions इस रिपोर्ट को जारी किया है। 2020-21 से 2022-23 तक का डेटा लिया गया है 2.58 लाख पंचायत्स का, और इसमें बताया गया है उनकी जो सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, इंडिया की जो सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उनमें इनका क्या रोल रहता है, इनके इनको फाइनेंस प्रॉपर मिलना चाहिए। इसमें बताया गया लगभग पचानवे प्रतिशत जो इनका रेवेन्यू है वो जो हायर लेवल गवर्नमेंट है, जैसे स्टेट गवर्नमेंट हो गया, यहाँ से जो रेवेन्यू इनको प्राप्त होता है वो रहता है। इस रिपोर्ट को जारी किया है department of economic and policy research ने। साथ ही आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मुंबई में second conference of internal ombudsman इसको भी आयोजित किया। थीम रहा orchestrating customer delight through an empowered internal ombudsman. Who inaugurated the all India campaign हमारा संविधान हमारा सम्मान, अखिल भारतीय अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन डी है जगदीप धनखड़।
देखिए 75 year of India as republic को कमेमोरेट करने के लिए एक साल का एक कैंपेन चलाया गया है, हमारा संविधान हमारा सम्मान। इनॉग्रेट किया गया vice president of India Jagdeep Dhankhar के द्वारा। और आपको बता दें this initiative aims to empower citizen to contribute meaningfully to building a developed India by 2047। और department of justice, ministry of law and justice, government of India द्वारा ये सम्मान, ये जो कैंपेन है ये चलाया जा रहा है। साथ ही वाइस प्रेसिडेंट ने न्याय सेतु भी लॉन्च किया है और it will provide a unified legal interface for legal information, legal advice and legal assistance and thus enable a more inclusive, exclusive and just society. एक तरह का प्लेटफॉर्म है न्याय सेतु, तो लीगल संबंधित एडवाइस हो, इंफॉर्मेशन हो, वो यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही आपको जानना चाहिए जो भाषिनी है, ठीक है, और एआई टूल है भाषिनी, इसके रिप्रेजेंटेटिव्स और इग्नू के रिप्रेजेंटेटिव्स, इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के साथ कोलेबोरेशन किया है। In which country did law makers approve the easing of citizenship rule? किस देश में सांसदों ने नागरिकता नियमों को आसान बनाने को मंजूरी दी? सही आंसर ऑप्शन डी है जर्मनी। देखिए जर्मनी के जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने एक लेजिस्लेशन अप्रूव किया है जिसके तहत सिटीजनशिप पाना आसान हो जाएगा और ड्यूल सिटीजनशिप रखने पर पहले बैन था, वो बैन भी हटा दिया है। तो जर्मनी का जो लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट है बुंडेस्टैग, इसने लेजिस्लेशन अप्रूव किया है जिसमें सिटीजनशिप ऑब्टेन करने के जो रूल्स हैं उनमें रिलैक्सेशन देखने के मिला है। साथ ही ड्यूल सिटीजनशिप पर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको भी एलिमिनेट कर दिया गया है। Under the new law foreigners would be able to apply for a German passport after five instead of eight years in Germany. तो पहले फाइव ईयर्स रहना होता था जर्मन पासपोर्ट के लिए, ठीक है, अब पहले आ, पहले एट ईयर्स था, अब फाइव ईयर्स कर दिया गया है। Who won women's singles title at the WTT Feeder Corpus Christi 2024? WTT Feeder Corpus Christi 2024 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन बी है श्रीजा अकुला। देखिए इंडियन टेबल टेनिस प्लेयर है श्रीजा अकुला, इन्होंने अपना मेडन यानी कि पहला इंटरनेशनल टाइटल जीता है। इन्होंने विमेन सिंगल्स टाइटल जीत लिया है WTT Feeder Corpus Christi 2024 में, जो कि टेक्सास यूएसए में हुआ। 25 साल की हैं, इन्होंने यूएसए की लिली जांग को हराया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि नाओरेम रोशिबिना देवी मणिपुर से हैं, इन्हें इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन ने female athlete of the year नियुक्त किया है सांडा कैटेगरी में। Which of the following films by Nisha Pahuja has been nominated for Best Documentary Feature at the 2024 Academy Awards? Nisha Pahuja की निम्नलिखित में से किस फिल्म को 2024 अकादमी पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फीचर के लिए नामांकित किया गया? सही आंसर ऑप्शन है टू किल अ टाइगर।
देखिए, New Delhi born and Toronto based director Nisha Pahuja, इनकी एक डॉक्यूमेंट्री है टू किल अ टाइगर, इसे 2024 एकेडमी अवार्ड्स यानी कि ऑस्कर्स के लिए नामित किया गया है, नॉमिनेट किया गया है। ये फिल्म एक रंजीत नाम के पर्सन है, तो किस तरह से वो लड़ते हैं जस्टिस पाने के लिए अपने 13 साल की लड़की के लिए जिसे अगवा कर लिया जाता है, उसके बाद सेक्सुअली असॉल्ट किया गया जाता है 3 आदमियों द्वारा, तो उससे संबंधित है। How many scientists of Indian origin were awarded the Vaibhav Fellowship for collaborative research projects? भारतीय मूल के कितने वैज्ञानिकों को सहयोगात्मक अनुसंधान परियोजनाओं के लिए वैभव फेलोशिप से सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है 22। देखिए, department of science and technology DST, इन्होंने वैभव फेलोशिप अनाउंस की है और 22 साइंटिस्ट जो इंडियन ओरिजिन को हैं, इंडियन ओरिजिन के हैं, उन्हें दिया जाएगा ताकि वो भारत में जो लीडिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ पर अपनी रिसर्च प्रोजेक्ट्स को जो है कर सके। तो वैभव यानी कि वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, तो ये जो फेलोज हैं ये top most institutes of Australia, Canada, Finland, Japan, Singapore, Sweden, Switzerland, UK, US, यहाँ पर जो इंडियन ओरिजिन के जो प्रोफेसर्स वगैरह हैं, ठीक है, तो उनको ये फेलोशिप दी गई है। वो भारत में आईआईएससी हो गया, आईयूसीए हो गया, आईआईटीज हो गया, इनमें नेक्स्ट 3 ईयर तक कोई भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कोई प्रोजेक्ट उस प्रकार ही कर सकते हैं। A Vaibhav Fellow would identify an Indian institution for collaboration and may spend up to 2 months in a year for a maximum of 3 years. Which global region currently has the highest percentage of population using tobacco according to WHO Tobacco Trends Report? WHO तंबाकू ट्रेंड्स रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में किस वैश्विक क्षेत्र में तंबाकू का उपयोग करने वाली आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है? सही आंसर ऑप्शन डी है साउथ ईस्ट एशियन रीजन। देखिए, जो टोबैको का यूज़ है उसमें ओवरऑल डिक्लाइन देखने के मिला है ग्लोबली, वर्ल्ड वाइड। 5 में से एक एडल्ट टोबैको का सेवन करता है, जबकि 2022 अगर हम साल 2000 में देखें तो 3 में से एक एडल्ट जो है टोबैको का सेवन करता था, ऐसा कहा है डब्ल्यू एच ओ ने अपनी टोबैको ट्रेंड्स रिपोर्ट में। इस रिपोर्ट में ही बताया गया है कि 150 देशों ने टोबैको यूज़ को रिड्यूस किया है। हालांकि इन्होंने वार्न भी किया है कि जो टोबैको रिलेटेड डेथ्स हैं वो हाई होने वाली है आगे आने वाले सालों में। Tobacco use is still estimated to kill at least 8 million people each year, including an estimated 1.3 million non-smokers who are exposed to passive smoke. फिलहाल जो साउथ ईस्ट एशियन रीजन है यहाँ पर हाईएस्ट परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन है जो टोबैको यूज़ करते हैं, 26.5%। दूसरे नंबर पर फिर यूरोपियन रीजन है। रिपोर्ट में कहा है कि 2030 तक यूरोपियन रीजन इसमें हाईएस्ट रेट हो जाएगा globally. World is set to miss its goal of a 30% drop in tobacco use between 2010 and 2025. तो एक गोल रखा गया था 2010 से 2025 तक के बीच में 30% कमी लाने के लिए टोबैको यूज पर, पर वो हो नहीं पाया।
रिपोर्ट में सिक्स कंट्रीज आइडेंटिफाई की गई है जहां पर टोबैको यूज काफ़ी बढ़ रहा है, Congo, Egypt, Indonesia, Jordan, Oman and Republic of the Moldova. What was Justice Prasanna B Varale's position before being appointed to the Supreme Court? सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त होने से पहले न्यायमूर्ति प्रसन्ना बी वराले किस हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस थे? सही आंसर ऑप्शन डी है, chief justice of Karnataka high court. देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कर्नाटक हाई कोर्ट के chief justice Prasanna B Varale इन्हें सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट किया है। और आपको बता दें जो सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम है जिसकी अध्यक्षता chief justice of India D Y Chandrachud करते हैं, इन्होंने रिकमेंड किया था इनका नाम 19 जनवरी को सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया। तो फाइव मेंबर कॉलेजियम है, आपको पता होगा, जो जजों की रिकमेंडेशन भेजते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को। डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं, जस्टिस संजीव खन्ना है, B R Gavai, Suryakant and Aniruddha Bose. अब इनकी अपॉइंटमेंट के साथ ही सुप्रीम कोर्ट फिर से अपनी फुल स्ट्रेंथ पर आ गया, यानी कि चौंतीस जजेस हो गए हैं। एक्चुअली दिसंबर 2023 में जस्टिस संजय किसान किशन कौल ने जो है रिटायर हो गए थे, तो उसके बाद एक वैकेंसी क्रिएट हो गई थी। The Competition Commission of India has cleared JSW Group's proposed acquisition of what percent stake in MG Motor India Private Limited? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने जेएसडब्ल्यू समूह के MG Motor India Private Limited में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी के प्रस्तावित अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है 38%। देखिए, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने जेएसडब्ल्यू ग्रुप का जो प्रपोज्ड एक्विजिशन है 38% स्टेक का MG Motor India Private Limited में, इसे क्लियर कर दिया है। एमजी मोटर इंडिया आपको बता दें हॉली ओन्ड सब्सिडरी है संघाई हेडक्वार्टर SAIC मोटर की। एक और आपको जानना चाहिए कि सोनी पिक्चर्स नेटवर्क्स इंडिया, जिसे कल्वर मैक्स एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के नाम से जाना जाता है, और इसकी entity Bangla entertainment private limited, इन्होंने 10 बिलियन यूएस डॉलर की जो मर्जर डील है जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस लिमिटेड के साथ इसे कॉल ऑफ कर दिया है। कहा है कि जो जीईएल है इसने जो कंडीशंस थी उनको नहीं माना है डेडलाइन तक। सोनी आप सभी जानते हैं जापानीज कंपनी है, साथ ही इसने आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग भी शुरू कर दी है जी डब्ल्यू एल के अगेंस्ट, और 90 बिलियन यूएस डॉलर की फीस भी जो है इनसे मांगी है डील टर्मिनेशन के लिए। पी एस आई क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। व्हाट इज बिस्म यानी कि Bharat health initiative for Sahyog Hit and Maitri cube. Answer is indigenous mobile hospital. Which state has appointed Veera Rana as the Chief Secretary Madhya Pradesh? Which airline was fined rupees 1.20 crores over video of passengers eating on tarmac at airport Indigo? Which city is poised to become the nation's first city to develop 3D urban spatial digital twins for all its wards? Answer is Varanasi. Where is Batadrava Than, a shrine and birthplace of the 15th to 16th century saint reformer Srimanta Sankaradeva? Answer is Nagaon, Assam. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में।
साथ ही आपको बता दें रिपब्लिक डे के मौके पर जो है ऑफ है आज, है ना, तो 27 जनवरी यानी कि कल current affairs क्लास नहीं आई, क्योंकि एक दिन पहले क्लास जो है तैयार हो जाती है ये। तो जैसे 26 को आज मैं दे रहा हूँ तो ये 25 को हो चुकी थी ये रिकॉर्ड, ठीक है। तो 27 वाली 26 को बनती है, तो 26 को हॉलीडे है इसलिए 27 को क्लास नहीं आएगी, अब मंडे को क्लास आएगी। फिर से आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। बड़े भजन Ramnami Mela is celebrated in which state? Mount Merapi, which erupted again in January, is located in which island? Who is the president of the 70th session of the United Nations General Assembly? Who has become second Indian man after Gopi Thonakal to win gold at Asian Marathon Championships? Who has been honored with the 2023 Kuvempu Rashtriya Puraskar for his significant contribution to Indian languages? पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.